प्रोग्राम के इस प्यारे से प्रोग्राम में आपका स्वागत है हमारे साथ कारी साब हैं अभी कारी साब हमारे क्लिनिक के सामने से जा रहते तो हमने इनको दो पल रोक लिया हम वीडियो शूट करने जा रहते तो हमने का क्यों ना वीडियो शूट करने का काम अपने कारी साब से शुरू करा जाए तो हमने इनको रोक के इनसे इलतजा करी, इनसे request करी कि जो भी आप इत्ते जिनों से हमारे बारे में सोच रहे हो, समझ रहे हो एक बार अपने साथियों के साथ share करें तो कारी साथ ने इंकार नहीं करा, हम लोग की बिंती को accept कर लिया, मान लिया और यह हमारे क्लिनिक रुख गए, अब बाकी की बात कारी साथ के साथ और यहां कारी साथ मैं बता दूँ, 500 बच्चों को निसुल्क पढ़ाते हैं इनकी एक संस्ता है, नदवे से जुड़ी हुई, तो उसमें 500 बच्चों को यह लोग निसुल्क कापी, पेंट सब कुछ देते हैं और निसुल्क पढ़ाते हैं तो अब बाकी की बात हमारे कारी साथ के साथ अलहमदुल्ह आज डाक्टर साब से मुलाकात होके बेहत खुशी और मसरत हुई है और डाक्टर साब ने बड़ी प्यार भरे अंदाज में हमको बुलाया और हम डाक्टर साब की बात का इंकार भी नहीं कर सकते हैं के डाक्टर साहब के खिदमात और इनका आगे का मामला जो है बहुत बढ़ा हुआ है जिसको हम लोग हमेशा याद रखते हैं और याद ही रखेंगे अलान चाहा तो उपर वाले ने डाक्टर साहब कर जिए किलेनिक जो है अपनी एक अलग पहचान रखता है और इस किलेनिक से लखनों के लोग ही नहीं बलके पूरे हिंदुस्तान के लोग जुड़े हुए हैं और एक अजीज हमारे रिशेदार भी हैं जो बाकादा डाक्टर साहब से दवा बंबई मंगवा लग रखÖ गई उनको अलभा शिफा हुई वो ठीक हुए असल में मामला ये है के डाक्टर साहब की जो दवाएं हैं और 사त है दिल से दिल जाती है खुलूस से और मेर प्यार से तो ओपर वालज का जा AT-GI समें फिर शिफा रख देते द版ा में तो डाक्टर साब की जो दवाएं हैं ये पूरे हिंदुस्तान में फैल रही है और खिदमत का जजबा भी है खास तोर से हमने देखा हम उन प्रोग्रामों में हर साल शरीक हो रहे हैं डाक्टर साब की बुलाने पर आते हैं 15 अगस्त है 26 जनौरी है ये ऐसे प्रोग्राम है के डाक्टर साब यहां पर उन दोनों दिनों में तकरीबन दस्यों लाख रुपे की दवा बाटते हैं जो खिदमते खल्क के तोर पर और बगार किसी मजभब के तफरीक औ मिल्लत के कोई हो चाहे वो हमारा हिंदु भाई हो, मुसल्मान भाई हो सब को डाक्टर साब की तरफ से दवाएं फिरी दी जाती है और वो दवाएं जो होती हैं वो बड़ी पैटन्ट दवाएं होती है जो लोग ले जाते हैं वो बाद में उसका तखिरा करते हैं बरसा बरस सालों उसका तखिरा रहता है काफी लोग हमसे मिलते रहते हैं और डाक्टर साब की खिदमत का इतराफ करते रहते हैं और हम तो कामनाएं और दौाइं देते हैं डाक्टर साब को कि इनकी सहत लंबी हो और दराज हो ताकि इस तरह के खिदमात जो हैं लोगों के लिए हमेशा के लिए काइम और दाइम रहें और आगे बढ़ते रहें डाक्टर साब का हलका जो है बहुत वसी है और तमाम हमारे शेहर के लोग भी मुसल्मान भी हिंदू भी सब जुड़े हुए है और डाक्टर साब जो हमारे हिंदूस्तान की मानी जाने वाली हस्ती जो है और यहां के सदर भी रह चुके हैं और यहां के सिंटिस्ट भी रह चुके हैं वो डाक्टर पीजे अब्दुलकलाम साब से भी बड़ी मुहबत औ तालुख डाक्टर साब का हमेशा से रहा आज भी उनका तालुख है बहुत जादा और वो उनके लिए दुआएं करते रहते हैं और हम लोग भी दुआ करते रहते हैं इस हिंदुस्तान के अंदर जो है इस तरह के खिदमते खलक करने वाले लोगों के साथ हमदर्दी का जजबा रखने वाले आज भी अलहमदलिल्ला इस दौरे फितन में भी मौजूद है लोग देखना नहीं चाहते हैं अगर देखना चाहें लोग तो खुली आँखों से तजरुबा कर सकते हैं देख सकते हैं कि आज एक ही मंच पर डांक्टर साब बैठे हैं हम बैठे हैं और इसी तरह के परोग्राम डांक्टर साब बारहा पूरे साल में कई मरतबा कराते रहते हैं कोई एक दो प्रोग्राम नहीं है ये ये हजारों प्रोग्राम है डाक्टर साब के आज भी मतब पर कोई आता है वो बताता है अपने आपको गरीब तो डाक्टर साब की दवा तरफ से फिरी दवा होती उसके लिए और हमारे कई ऐसे मरीज हमारे जनने वाले आएं जिनको हमने खुद बेजाए डाक्टर साब ने उनके लिए हमेशा रियायत रखी है और उनके लिए एक प्यार भरे अंदाज में डाक्टर साब की दवाएं जब जाती है तो उनको शीफा भी मिलती है वो अच्छे होते हैं औ बिमार हो और हर तरह से उसकी उमीदे टूट चुकी हो और फिर वो एक बार डाक्टर साब की मतब का रुख इक्तियार करता है वहाँ पर आता है उसको शिफा मिल जाती है तो उसके दिल से आप पूछिए कि वो कितनी दौाएं डाक्टर साब को देता होगा यह हम और आप बखुब और लोग भी जानते हैं और इसी तरह से हम इसलिए यह बेजा और बेतकल्फ यह बाते कह दे रहे हैं कि हम भी एक खिदमत का जो है सुसैटी उस संस्ता चला रहे हम भी सत्रह साल से लोगों के खिदमात कर रहे हैं किसी की गरीब लड़की की शादी है ठेला देना है सिलै मशीन देना है या इलाज में कुछ ताउन करना या उसकी दवा फराहम कराना है या सरदी में लिहाफ एकंबल है ऐसे यह हमारे पास एक शखस आया और उसने कहा कि क्या गएर मुस्लिम है हम हिंदू है क्या हमें भी लिहाफ मिल जाएगा तो मैंने का भाई एक बात बताईए कि आप इनसान नहीं है तो बिचारा और रो पड़ा और उसको हम लोगों ने फिर लिहाव दिया सरदी में तो इनसानियत के लिए जो जो काम कर रहे हैं वो हिंदुस्तान की सरजमीन पर हमेशा से रहे हैं लोग और हमेशा रहेंगे और ये हिंदुस्तान हमारा जो म शुरू कर रखाया इस खिदमत के जरीए से के चले थे हम तनहाई लेकिन जब हम जो है हमने खिदमत खलक की तो हम आगे बढ़ते गए कारमा जुड़ता गया तो आज एक इतना लंबा और इतना बड़ा वसी हलका डाक्टर साथ से जुड़ा हुआ है और शेहर के तालीम य उनका बड़ा हितराम करते हैं और उनसे बड़ी महबत और अकीदत रखते हैं और ये हमारे इस शहर की जहें वो एक आन है और वो एक उमीद है और लखनो यूश्टी से उनका तालुख है तो आप जानते हैं कि बड़े लिखे लोगों का तालुख जहे उसी लाइन से होता और बड़ा अंदाज होता है उनका एक आपस में मेल जोल का तो ये इन्शालला डाक्टर साब के लिए हम बड़ी दुआएं करते हैं और हम चाते हैं कि ये खिदमत का खलका जजबा और इनसानियत के लिए हर तरह से डाक्टर साब हर मैदान में खड़े हैं और लोग इनके साथ भी खड़े हम भी इनके साथ हैं हम दौाएं करते हैं और इन्शालला अमीदे कि आप लोग भी इस तरह के मतब का बारे में जो भी मालूमात हो आपको खुले तोर पर और दिल से जो हैं आप मालूमात कर सकते हैं इन्शालला आपको यहां से नाउमीदी नहीं होगी आ आप यहां से उमीद लेके जाएंगे और इन्शालला आपको यहां से फायदा होगा यह हमारा दिल बोलता है और हम तजरुबा कर चुके हैं और हम देख चुके हैं कि इस छोटे से मतब से अल्ला पूरे हिंदुस्तान के खिदमत ले रहा उपर वाला और उपर वाला जिसक के लिए आफियत के लिए अς मतब के लिए कि लिए आपस को वाला तमारे नमने यहां चीत हैं जलन से और यहां पर सहत हो और आफित हो यही हमारी कामनाएं और दौाएं हैं और आप सब को हमारी तरफ से नमन हैं नमस्ते हैं और दौाएं हैं आपको सलाम है हमारी तरफ से तमाम लोगों को यह हमारे आने का हमारे समझे एक सुनहरा मौका था और डाक्टर साथ से मिलने मुलाकात हुई, बहुत खुशी हुई, बहुत मसर्रत हुई, हम इनको बहुत मुबारक बात देते हैं, आखिरु दावान, लहम्दुल्ही रब्लावीन। आज का दिन साथियों देखे, कारी साथ के साथ सफल हो गया, मैं थोड़ा सा बदनाम रहा हूँ कि अपने से उमर में तजर्वे में ज्यादा लोगों से दोस्ती करता हूँ, थोड़ा कभी-कभी मेरे साथी मजाग भी उड़ाते हैं कि यार तुम अपने लोगों भी इस नही यादा करता हूँ, कोशिस करूँगा इनकी उमीद कभी न तूटे, कोशिस करूँगा आपकी उमीद कभी न तूटे, और जो सेहत का कारवा है हिंदुस्तान जो इस समय बहुत दिक्त से स्वास्त की जूज रहा है, उसमें जो हम लोगों की तरफ से होता है, वो करा कारी साब को शुक्रियादा करते हुए इस खुबसूरा से लमे के लिए करते हैं कर दो तक में दो हमें कर दो दो हम पुर मकर दो कर दो हमbstशे है कर दो में घुबए कर दिव और झाली रणकर फ़र्ई पमयने पड़ली है प्रप्रोग पोग्रवी ए्रोज्य करें